हमने इस बार जो देश में पेट्रॉल और डिजल की जो दाम आस्मान चू रही है इसका बुरा असर गरीब और मध्यमर्गी छोटे मजोले के उपर जो पढ़ रहा है और जो बड़ी-बड़ी मोटर कारों में घूम रहा है उसकी तो चिंता नहीं है उसको तो खेर 150 रुपया जेब से निकल भी गया तो कोई फ़र्ट नहीं पड़ता लेकिन जो छोटे-छोटे हैं जो इसकूल कॉलेज है गरामिन छेतर के जो लोग है जो मुर्साइकिल में भी आप पेट्रॉल में आधा पेट्रॉल आधा किरासन तेल डाल के चलाते हैं और नतीजा कुछ दिन के बाद गारी खत्म होने के कागार पर आ जाती है इसलिए हम लोगों ने हमने ये नेड़ने लिया है कि लोग को इस समस्या से निजाद दिलाने के लिए मुटसाइक पेट्रॉल पर गरीब मजदूर मध्यवरगी लोग इनको अब पच्चीस रुप्या परती लिटर उनको रहा देने का घोसना आज इस मन्सिकी जाती है अब ये 26 जनवरी से ये हमने बहुत कम वक्त में नेड़ने इसको हमने लिया है और इसका लाब हम लोगों हम लोग 26 जनवरी से इस राज के लोगों को देना प्रारम करें और संसादन जैसे जैसे हमारा संसादन बढ़ेगा उसके अनुरूप राज के लोगों को हम लोग रहात देने का काम करेंगे और जो भी हमारे संसादन में आएगा वो राज के बीच में बित्रन होगा और लोग ये भी कहते हैं कि ये कहते हैं कि खाजाना खाली है तो आखिर ये कहां से बाट रहें मैं आपको बता दू कि पूर की सरकार की तरह हम लोगों का ये मंसा नहीं कि राज को कर्ज के बोज में लादे रहना आज हम लोगों ने बित्र परबंदन करते हुए नए रिसोर्स जर्नट करते हुए कई माध्यम हम लोगों ने तयार किये हैं जहां आज सरकार को जो रेगुलर इंकम हुआ करता था उससे अलग हट करके बड़े पैमाने पर जैसे हम लोगों ने ट्रांजिट टैक्स यहां लगाया जिसके माद्यम से मात्र 10 रुपे के टैक्स में आज 100-200 करोड रुपे के आमदनी सरकार हो रही है और आज के दिन से हम लोगों ने ट्रांजिट को भी प्रारम करने का निर्ने लिया जहां बड़े पैमाने पर यहां पर माइन्स मिर्नर्स के माद्यम से जो ट्रके हमारे सडके खराब करती है उनके सहयोग से एक बड़ा आएका सोर्स बनाने का और इस राज को आर्थिक संसादन जुटाने का काम में हम लोगे हैं ऐसे कई चीजें हैं जो नए रिफॉर्म के साथ सरकार आगे बढ़ रही है संसादन भी जुटाएगी और राज में जनकल्यान कारिकरम को भी आगे बढ़ाएगी